नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत है। शरद जोशी जी के व्यंग सीरीज पे जो हमने एक श्रृंखला शुरू की थी, उसी के तहत ये अगला वीडियो है, अगला व्यंग है और नाम है इसका पानी की समस्या। आइए शुरू करते हैं। वे लोग जो टीवी देखते हैं अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री वास्तविकता से सीधा साक्षात्कार करते हैं। वे स्वयं उसी जगह जाते हैं और पूछकर, बातचीत कर पता लगाते हैं कि सच्चाई क्या है। ये उनकी काम करने की शैली है। अब जैसे कोई मुख्यमंत्री उनसे कहे कि साहब हमारे राज्य में गरीबी है, तो प्रधानमंत्री उसकी बात पर यूं ही विश्वास नहीं कर लेते। वे वहां जाते हैं, टेलीविजन वालों को साथ लेकर जाते हैं और गरीबों को पूछते हैं, सुना है आपके गांव में गरीबी है? जी साहब। कितने गरीब हैं गांव में? जी सभी गरीब हैं। मेरा मतलब आप में से ज्यादा गरीब कितने हैं? गांव वाले एक दूसरे का मुंह देखने लगते हैं। सर जी सभी ज्यादा गरीब हैं सर इस गांव में। एक सोशल वर्कर बोल पड़ता है, अरे उन्हें जवाब देने दीजिए, बीच में मत बोलिए। हां, इस गांव की पॉपुलेशन क्या है, कितने लोग रहते हैं इस गांव में? प्रधानमंत्री कलेक्टर साहब से पूछते हैं। आ, सर कोई सत्तर फैमिलीज है सर। कलेक्टर जवाब देते हैं, I want exact figures. 69.5 sir. हम्म, ये पॉइंट फाइव कैसे? जी एक फैमिली में सर वाइफ यही है सर और हस्बैंड शहर गया है सर। हम्म, तो इस तरह हमारे प्रधानमंत्री स्वयं वहां जाते हैं और वास्तविकता से साक्षात्कार करते हैं, अर्थात बातचीत से सच्चाई का पता लगाते हैं। अब जैसे एक गांव में पानी की कमी है, प्रधानमंत्री स्वयं वहां जाएंगे और सच्चाई का पता लगाएंगे। अब देखिए वार्तालाप कुछ इस प्रकार का होगा वहां। आप लोग पानी पीते हैं? जी हुजूर, पानी तो पीते ही हैं। इस गांव में कितने लोग पानी पीते हैं? जी पानी तो सभी पिएंगे ना साहब, प्यास लगेगी तो पीना ही पड़ता है। कहां से मिलता है पानी, लाते कहां से हैं? हुजूर नदी से लाते हैं। नल नहीं है? जी नहीं है। हम्म, तो नदी यहां से कितनी दूर है? हुजूर थोड़ी दूर पर है। कैसे लाते हैं पानी? हुजूर मटकी में भर के लाते हैं। मटकी घर से ले जाते हैं या नदी पर ही मिल जाती है? जी घर से लेके जाना पड़ता है। आई सी आई सी।
नदी पर मटकियों का कोई इंतज़ाम नहीं रहता। तो आप लोग मटकी लेकर नदी पर जाते हैं, तब नदी में पानी मिल जाता है या मुश्किल पड़ती है? पहले मिल जाता था, अब आजकल मुश्किल पड़ती है। क्या मुश्किल पड़ती है? एक नदी में कितनी मटकी पानी होता है? काफ़ी मटकी पानी होता है हुजूर। I want to see a मटकी। एग्जैक्ट क्या साइज़ होती है उसकी? प्रधानमंत्री ने कहा तो फ़ौरन एक गरीब के घर से एक मटकी लाकर प्रधानमंत्री जी को दिखाई गई। ये मिट्टी से बनती है? जी। तो ये मिट्टी हम इंपोर्ट कर रहे हैं या यहीं की है? जी, लोकल मिट्टी है। हम्म गुड। उस एक मटकी में कितने बकेट पानी आ जाता है? मतलब कितने बाल्टी पानी आता है एक मटकी में? आ, कोई डेढ़ बाल्टी पानी आता है हुजूर। आप बड़ी मटकी लेकर क्यों नहीं जाते? ज़्यादा पानी आ सकता है। या सभी मटकियाँ एक ही साइज़ की होती हैं? जी बड़ी भी होती है मगर उठाने में भारी पड़ता है हुजूर। एक बार में कितनी मटकी उठाते हैं? जी एक ही उठाते हैं। पानी से भरी हुई या खाली? पानी से भरी हुई। आप खुद उठाते हैं या दूसरों से उठवाते हैं? जी खुद उठाते हैं। कितने आदमी लगे हैं इस काम पर? ये सभी लगे रहते हैं ना। नदी से चौबीसों घंटे पानी मिलता है या कोई फिक्स टाइम होता है? जैसे इतने बजे से इतने बजे तक। अब हुजूर जब मिलता है तब चौबीसों घंटे मिलता है। आजकल कितने घंटे मिलता है? आजकल नदी सूख गई है। ओ तो जब सूख जाती है तब कितने घंटे मिलता है? तब नहीं तब नहीं मिलता है हुजूर। एक दो घंटे भी नहीं। नहीं। प्रधानमंत्री का चेहरा गंभीर हो जाता है। वे सोचने लगते हैं, फिर कलेक्टर से पूछते हैं, अरे कलेक्टर साहब, भाई ये नदी सूख क्यों जाती है? ये, ये सर गर्मी में सर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर बढ़ जाता है सर। सर उससे सूख जाती है सर। कलेक्टर साहब जवाब देते हैं can't we have some shade और समथिंग जो नदी के ऊपर लगा दें जिससे छाया रहे, पानी पर धूप न पड़े, ऐसा कुछ हो जाए तो? No sir, it is not possible sir. क्यों? We can talk to the World Bank about this. सारी नदियों पर शेड लगा दिया जाए, खासकर उन नदियों पर जो गांवों के पास बहती हैं। We can search those problem areas.
सर, उसमें प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज है, सर। व्हाट डिफिकल्टीज? क्या डिफिकल्टी है? क्या है सर कि एक तो नदी का पार्ट बहुत चौड़ा होता है सर, उसको कवर करना बहुत मुश्किल है सर। दूसरे नदी के पास की सॉइल कंडीशन, रेती कीचड़ ऐसा नहीं हो सकता सर, उसमें पिलर्स खड़े करना मुश्किल sir, very difficult. I see I see. तब दूसरे अफसर ने, जो इस अफसर के प्रधानमंत्री से ज़्यादा बात कर लेने की वजह से परेशान हो गया था, और स्पष्ट करते हुए कहता है, सर एक एक दूसरा प्रॉब्लम भी है सर कि अगर सर हम लोग सर नदी को कवर कर देंगे ना सर, तो बरसात में जो पानी गिरता है ना सर, सर वो भी पानी नदी में नहीं गिरेगा सर। प्रधानमंत्री ने गर्दन हिलाई, वे प्रॉब्लम समझ गए थे। सामने खड़े प्यासे गाँव वाले उनमें क्या बातें हो रही हैं ये तो समझ नहीं पा रहे थे, मगर उन्हें इतना समझ आ रहा था कि प्रधानमंत्री उनकी पानी की समस्या के हल को लेकर बहुत चिंतित हैं और वे अफसरों से इस बारे में बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने फिर गाँव के लोगों से पूछा, जब नदी में पानी नहीं मिलता तो आप वहाँ मटकी लेकर क्यों जाते हैं? हम कुएँ पे जाते हैं साहब, नदी पर नहीं जाते। तो कुएँ में पानी मिल जाता है जब नदी पर नहीं होता? जी हुजूर, मिल जाता है। एक कुएँ में कितना पानी मिल जाता है? पूरे गाँव को मिल जाता है? काफ़ी मिल जाता है हुजूर, दूसरे ने जवाब दिया। आप लोगों को कौन सा पानी अच्छा लगता है? नदी का पानी अच्छा लगता है या कुएँ का? जी जहाँ से मिल जाए हुजूर वहीं का अच्छा लगता है। अब नदी के पानी में थोड़ा कचरा होता है साहब। फिर क्या करते हैं आप? नदी को छान देते हैं? अरे पूरा न, पूरा नदी को नहीं छानते हैं साहब, हम जो पनिया लाते हैं वो पनिया छान देते हैं, बाकी को छोड़ देते हैं। जी साहब। और नदी में क्या क्या मिलता है पानी के अलावा? सब एक दूसरे को देखने लगे, किसी को कुछ जवाब नहीं सूझा। अरे नदी में पानी मिलता है, पर इसके अलावा और क्या क्या मिलता है? प्रधानमंत्री ने अपनी बात को दोहराते हुए पूछा, अरे पुल मिलता है नदी पर? जी नहीं मिलता। बाँध मिलता है नदी पर? जी कौनो बाँध बाँध नहीं है। Is it surprising after forty years of freedom नदी पर एक बाँध नहीं है? प्रधानमंत्री ने अफसरों से कहा। अफसरों ने शर्म से सिर झुका लिया। फिर एक अफसर ने हिम्मत करते हुए कहा, सर सिक्स्थ प्लान में नदी पर बाँध बनाने का प्रपोजल था। फिर क्या हुआ? सर्वे करने पर पता चला सर कि नदी में पानी नहीं है, इसलिए बाँध बनाना सर फिजूल होगा सर। हम इतना भी पानी अरेंज नहीं कर सकते कि एक बाँध बनाया जा सके? प्रधानमंत्री ने कहा। अफसरों ने शर्म से फिर सिर झुका लिया। प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्री की ओर देखा, जो साथ साथ पीछे पीछे चल रहे थे प्रधानमंत्री के। मुख्यमंत्री जी ने अपनी टोपी ठीक की, थोड़ा सा खांसे और फिर बोले, श्रीमान जी, वो मैंने दिल्ली में तो निवेदन कहबे किया था सर कि नदी में पानी को लेकर एक जो अंतर्राज्यीय डिस्प्यूट चल रहा है सर उन्नीस में इस समस्या पर श्रीमान जी एक हाई पावर कमीशन भी तो बैठा था। अब जिसकी सिफारिश अमान्य कर दी गई थी, तब मैंने श्रीमान जी कांग्रेस अधिवेशन में ये मुद्दा उठाया भी, सवाल भी पूछा श्रीमान जी, लेकिन कमीशन इस नदी पर बाँध बनाने के लिए था? प्रधानमंत्री ने पूछा। जी नहीं सर, वो वो, वो तो दूसरा नदी पर था श्रीमान जी, लेकिन मैं आपसे इस नदी का पूछ रहा हूँ। हुजूर सर श्रीमान जी, प्लानिंग कमीशन कहता है कि जिस नदी में पूरा बरस पानी नहीं रहता वहाँ हम बाँध बनाने को प्रियोरिटी नहीं देंगे सर, क्योंकि उससे बिजली नहीं बनेगी। और प्रधानमंत्री कुछ सोचने लगे, मामला उलझा हुआ है, कंप्यूटर को फ़ीड करना पड़ेगा। फिर वे लोगों की तरफ़ घूमे। कितने कुएँ हैं आपके गाँव में? जी एक भी नहीं है। फिर आप मटकी लेकर कहाँ जाते हैं? पास वाले गाँव में। वहाँ कुआँ है, पानी मिल जाता है? जी मिल जाता है, मगर भीड़ बहुत रहती है। वो गाँव कितनी दूर है? हुजूर दो मील पर है। और लौटने पर भी दो ही मील पड़ता है? जी उतना ही पड़ेगा ना हुजूर। जाने के लिए कोई साधन है? कोई बस, टैक्सी? जी कोनो साधन नहीं है, पैदल जाना पड़ता है। प्रधानमंत्री के चेहरे पर पीड़ा की रेखाएँ उभर आईं। उन्होंने अफसरों से पूछा कि क्या इन दो गाँवों के बीच हम बस सर्विस नहीं प्रोवाइड कर सकते पानी लाने के लिए? उस दिन एक विराट जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा, हमने देखा, हम देखे, आपके गाँव में पानी की समस्या है लोगों को, खासकर महिलाओं को दूसरे गाँव से पानी लाना पड़ता है, मटकी में भरकर। हमने देखा कि पानी सिर पर उठाकर लाना पड़ता है। हम चाहते हैं कि हमारे देश में हर गाँव के पास एक नदी हो, खासकर उस गाँव के पास जहाँ पानी नहीं है। हम देखेंगे कि आप लोगों को मटकी नहीं उठानी पड़े, या तो गाँव नदी के पास ले जाएँ या वे नदियाँ गाँव के पास लाई जाएँ। जो भी ज़रूरी होगा हम करेंगे, सरकार करेगी। और भी समस्या जैसे बस चलाने की, बाँध की, हम सब पूरी करेंगे। वो हमें बड़ी जल्दी करना है। हमें बताया गया कि यहाँ पर जो मटकियाँ आप लोग उठाते हैं वे मिट्टी की बनी होती हैं, उस बारे में भी हमें कुछ करना है।
देश में पानी ही पानी कर देना है, वो चाहे नदी का हो या बरसात का या समुद्र का। हम चाहते हैं, हम कोशिश करेंगे आपके यहां बरसात जल्दी आए, नदी में पानी जल्दी आए, जैसा भी हो सके हम बैंकों से बात करेंगे, मटकियों के सवाल पे जितना कर सकते हैं करेंगे, हमें देश को आगे ले जाना है। इस पर एक युवक जो अगले चुनाव में कांग्रेस के टिकट का उम्मीदवार था, जोर से चिल्लाया, राजीव गांधी की जय। इस पर सबने जय कहा और प्रधानमंत्री का कारवां दूसरे गांव की समस्या समझने के लिए आगे बढ़ गया। धन्यवाद। एक स्वस्थ व्यंग, एक स्वस्थ आलोचना की यही खासियत होती है कि वो कोई व्यक्ति विशेष, पार्टी विशेष पे नहीं होना चाहिए, जो देश की समस्या है उस पर वो बात होनी चाहिए। तो देखिए, शरद जोशी जी उस समय कांग्रेस की जो गवर्नमेंट थी उसके प्रधानमंत्री के विषय में ये बोल रहे हैं। कुछ लोगों को ये समस्या हो सकती है कि ये उस समय थी, अब नहीं है क्या, कभी नहीं है क्या। तो जो इतना बड़ा देश है हमारा, यहाँ समस्याएं हमेशा ही बनी रहेंगी। बस ये है कि हमें उनको निरंतर प्रयास करके ठीक करते रहना है। दो चीज ठीक करेंगे, चार समस्याएं और खड़ी होती हैं, यानी एक निरंतर चलने वाली सतत प्रक्रिया है। इसके तहत हमें बस जो मूलभूत वस्तुएं हैं, शिक्षा, बिजली, पानी, सड़क, ये सभी गांव वालों को मिल जाएं, उसके बाद विकास तो हम कर लेंगे। बस मूलभूत आवश्यकताएं सभी तक पहुंच जाएं, जो आज भी कई लोगों को उपलब्ध नहीं है। खैर, मुलाकात होगी अगले व्यंग में। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप हमारे सोशल मीडिया पेजेस लाइक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारे सोशल मीडिया लिंक्स दिए गए हैं। जय हिंद।